हमारा क्रोन होता है जहां से क्रेन खुमता है तो यह रहा हमारा क्रेन आप देख लोगों को स्रिफ एक बार में समझ में आ जाएगी हेलो गाइज वेलकम बेक टू माई यूट्यूब चैनल देव लोग में आप सभी लोगों को फिर से एक बार स्वागत है और आज आप लोगों को एक नए वीडियो के साथ सुरुवात करते हैं और जो फिप्की कन का सनी क्रेन है सनी क्रेन का आप लोगों को आज रेडियस के बारे में बताने जा रहा हूं मैं और उसका जो लोड चार्ट किस तरह से देखा जाता है मैं उसके बारे में आप लोगों को बहुत ही आसान screening से बताऊंगा और आप लोग मेरे वीडियो में लाट्ट तक बने रहें बिल्कुल ताकि आप लोगों को अच्छी तरह से समझ किस तरह से radius देखा जाता है radius बोला किसको जाता है और load chart देखा कैसे जाता है crane का तो crane के बारे में आप लोगों को तो मैं बहुत कुछ बता चुका हूँ और video डाल भी चुका हूँ लेकिन आज आप लोगों को बिल्कुल crane का मैं वो चीज़ बताने जा रहा हूँ जो की बहुत ही जरूरी होता है crane के लिए और उसका जानकारी रखना भी बहुत जरूरी होता है क्वाज theory भी दिखाऊंगा और उसको practical करके भी दिखाऊंगा computer से भी दिखाऊंगा और उसका load chart होता है मैं उसके थुरू भी आप लोगों को दिखाऊंगा कि किस तरसे इसको देखा जाता है और चलिए फिर लेट न करते हुए वीडियो को शुरुवात करते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं यह हमारा computer रहा आप देख पा रहे होंगे यह Sunny Crane Sunny Company का computer है जो कि Sunny Crane का है और इसमें देखिए सारा चीज सो कर रहा है और यह हमारा crane है माल लेजी आप आप तस्विर में ही देख लिजी और यह crane है तो मैं एक आसान तरीका से आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि radius इसमें already जब computer आप चालू करेंगे या तो यहाँ पे जब operating cabin में आएंगे तो हर चीज दरसाता है लेकिन आप लोगों को मैं यह बताना चाहता हूँ कि radius बोला किसको जाता है तो देखिए radius हमारा जो operating cabin होता है operating cabin से जो boom का length होता है जहां पे हमारा जितना भी निकाले boom वो जहां पे rope गिरता है अनि हमारा hook जहां पे गिरेगा उस दूरी को radius बोला जाता है अनि कि यहां operating cabin से लेके जहां हमारा hook गिरेगा उस दूरी को radius बोला जाता है और देखिए यहां पे आप जब computer पे बैठेंगे ना तो यहां नीचे देखिए यह 14.30 पे है यह हमारा radius आप जितना इसको आप बढ़ाते जाईएगा उतना radius बढ़ता जाएगा जितना उसको नजदीक लाएगा उतना radius कम होता जाएगा तो यहां से आपको radius का बारे में पता चल जाएगा तो चलिए आपको हम बताते हैं कि आज radius किस तरह से देखा जाता है आनि कि load chart इसको load chart किस तरह से देखा जाता है और detail में map के सहरे आपको मैं पूरा बताता हूँ कि कैसे कैसे देखा जाता है तो चलिए आपको मेप के और ले चलता हूँ मैं तो देखिए यह हमारा पूरा मेप है यह देखिए क्रेन जो कि यहां पर आपको ओपन दिख रहा है यह जो आप देख रहे हैं यह जितना सारा यह सब है यह पीन है क्रेन का जो जहां पर रॉप वगेरा खाया कहां पर है यह देखे यहां भी मैं आपको एक बार बता दे रहा हूँ कि यह operating given है और यहां से लेके जो दूरी हमारा होता है बूम का उसको radius बोलते हैं और यह रहा हमारा chart आप देख रहे हैं यह हमारा है load chart जिसको देखके हम लोग काम करते हैं और इसी के सहारे किया जाता है और safety भी allowed इसी के सहारे करता है आप इससे ज्यादा करने सकते हैं अगर करते हैं तो आपके रिक्स पे आता है अगर कुछ अनुहनी हो जाएगा तो आप पे चला जाएगा ठीक है और यह हमारा जो आप यहां पे देख रहे हैं न यह जो बिल्कुल देख रहे हैं यह है हमारा फ्लाइज flyagip उतना यूंज नहीं होता है कि किसको बोला जाता है बाद में। और इह है रहा हमारा लॉड चार्ट और किसी तरह से देखा जाता है आपको मैं ने बता दिया। याउध स किसको बोलते हैं, सामने आप देखा रहे होlectric और यह हमारा है radius देखिए तीन से radius start होता है 3 से अब इसमें बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा और last 34 तक radius आता है एक चीज आप लोग याद रखिएगा जितना radius बढ़ेगा उतना आप load कम उठा सकते हैं लोड घरता चला जाएगा घरता चला जाएगा ल आप देख रहे हैं यह radius जो है 34 तक है और यह हमारा बूम एंगल है जो 43 मीटर है पूरा फूल 43 मीटर है यह सनी क्रेन का 50 टन का आप पूरा बूम निकाल देंगे तो 43 ही निकलेगा इससे जादा नहीं निकलेगा और हमारा बेसिक बूम है देखिए 11.5 सारे 11 मीटर है जो कि कि जब हम पूरा क्रेन क्लोज कर देते हैं तो क्लोज करने पे हमारा जो बेसिक भूम है इतना 100 करेगा 11.5 पे जितना आप चाहे अपने मरजी से निकाल सकते हैं 12 13 14 15 16 जितना भी चाहे आपकर करके 43 तक आप निकाल सकते हैं तो यह हमारा है भूम एंगल और ये जो आप देख पा रहे होंगे इतना सारा ये हमारा है लोड तो इसको देखने का तरीका चलिए आपको बताते हैं कि ये किस तरह से देखा जाता है और ये जो तीन मीटर तीन रेडियस है ये तीन मीटर रेडियस पे और ये 15.44 है आनि इतना पे या तो 19.38 आनि 19.38 पे कितना आनि कि देखिए यहाँ पे अगर चार रेडियस है तो चार रेडियस पे अगर 19 मीटर 19 मीटर हमारा बूम निकला हुआ है या तो 27 मीटर 27.25 निकला हुआ है और 4 मीटर रेडियस पे हमारा कितना लोड उठा सकता है ठीक है न तो हमारा कितना लोड उठा सकता है माल लिजे आपको सबसे देखने का आसान तरीका देखे मैं बताता हूँ कि क्या है सो माल लिजे कि आपका 35 मीटर बूम निकला हुआ है आनि 35.13 यहाँ पे लिखा है ना 35.13 मीटर बूम अगर आपका निकला हुआ है और आपका रेडियस बन रहा है 10 ठीक है तो यह चीज याद रखिए पहले आप रेडियस देखिए कि आपका 10 रेडियस है ठीक है और 10 रेडियस के अनुसार सीधा आप बिल्कुल एकदम बिल्कुल सामने चले आईए 30.45 यह 10 का रेडियस है और यहाँ से बिल्कुल सीधा आजाईए 35.13 तो यहाँ से आप बिल्कुल देखिए आपका 10 का रेडियस में देखना है आपका क्रेन 10 का रेडियस में समान रखा हुआ है तो 10 का रेडियस है और आप बूम लेंथ निकाले है 35 का ठीक है ना तो देखिए 35 का बूम लेंथ में कितना रेडियस 10 का radius में कितना बनेगा तो पहले 10 के पास आईए और बिल्कुल आप यहां से बिल्कुल इसके सीधे पर आ जाईए और यहां पर आ जाईए देखिए आपका कितना है यह जो हमारा निकला के PCT आनि 10 का radius पर यह 10 टन 700 हमारा लोड है जो की 35.13 पर 35.13 बूम लेंद पर आप हम इ देख लिए आप हमको बता देते हैं माल लिजए कि 20 का radius है आपके पास ठीक है आपके पास 20 का radius है और आप 49 मीटर बूम निकाले हुए है 39 मीटर बूम निकाले हुए हैं तो सबसे पहले देखिए कि हमारा 20 का radius आ रहा है जो हमारा hook जहां प éléments का ए सिमान है वहां पे 20 का radius देखिए यहाँ पर 3200 kg आप यहाँ पर लोड उठा सकते हैं computer के अनुसार से इसके चार्ट से जो सनी क्रेन का 50 तन का क्रेन है उस चार्ट के अनुसार से आप लोड उसार सकते तो इसी तरह से लोड चार्ट देखा जाता है बहुत आसान है लोड चार्ट देखना कुछ ज्या वाइज होगा妹 झाना और फिर से रिमाइंड करता हूं अप लोगों को यह हमारा रेडियस है यह हमारा बूम लेंठ है और यह हमारा अऩे जो की वेट वाला इ Astronom CC बनता है तो नौर्मल सी बात है देखिए हमा 7 लेटियस हमारा है सेवप रेडियस में और हम हम 27.25, 7 meter का radius पे 27.25 पे कितना उठा सकते हैं, तो 7 meter radius पे हम बिलकुल यहां पे चले आएंगे, तो आप देख पा रहे होंगे, बिलकुल यहां से आप देखिए, तो यहां देखिए, 18 ton है न, तो देखिए, 7 point पे हम 18 ton उठा सकते हैं, तो चलिए मैं आपको prove करके दिखाता कि load chart और computer का जो computer है, वो chart match करता है या ने करता है, तो हमारा अभी crane का boom length निकला हुआ है 35 पे, बिलकुल देखिए, 35.13 पे, यहां पे आपको दिखाता हूँ, मैं 35.13 पे और हमारा radius यहां पे है 14 meter पे, देखिए, यह हमारा boom length निकला हुआ है 35.13 और हमारा radius है 14 meter पे, तो दे 5000 kg का, तो 5 ton का यह हमारा capacity है, देखिए, आप बिलकुल सामने से देख रहे हैं, और आपको चलिए दिखाते हैं कि अब computer में same, आपके हमारा 35 ton, 13 boom length और यह 14 meter radius पे 5 ton बनता है या नहीं है, तो देखिए, बिलकुल computer पे, आपको मैं दिखा रहा हूँ, देखिए, 35.13 आपको 0 0.3 है, तो यह 13 हो गया, तो यह देखिए, यह हमारा boom निकला हुआ है, 35 meter, और 35 meter हमारा radius देखिए, आणि यह 14 है, 3 point कुछ कम है, यह हमारा radius देख लिजे, जो हमने दिखाए था, आणि 14 meter का जो radius उसमें point कुछ कम है, यह जरा सा हिलता भी, यह तो 19-20 हो जाता है, तो इसको 14 ही मानेंगे, चोदो मानेंगे, 3 point कम है, और इसका capacity हमारा देखिए, यहाँ पर बनता है कितना, तो देखिए, यहाँ पर maximum 5 ton हमारा bet बता रहा है, देखिए, और जो कि हमारा, यहाँ भी आप देख सकते हैं, यहाँ भी उतना ही है, देखिए, चोदो मिटर के radius पे, हमारा 5 ton capacity बता रहा है आनि 35 boom length पे लेकिन यह जो आप ज़्यादा देख रहे हैं यह जब रॉप आप ज़्यादा बढ़ाएंगे जब 6 length करेंगे या 4 length करेंगे तो फिर यह capacity आप ज़्यादा उठा सकते हैं लेकिन जो देखा जाता है अभी हमारा यह है क्योंकि 4 fall पे है चार fall पे है तो यह capacity हमारा इतना बनता है तो अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज सस्क्राइब लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आप लोगों को कोई और भी जनकारी चाहिए तो आप कॉमेंट बॉक्स पे कॉमेंट करें मैं आप लोगों को जरूर जो भी जनकारी चाहिए वो मैं देने का कोशिस करूँगा और ज्यादा जनकारी चाहिए तो आप कॉमेंट बॉक्स पे अपना नंबर छोड़ सकते हैं मैं आप लोगों को रिप्लाइज जरूर करूँगा और शेयर जरूर करें ताकि आपके एक शेयर से और किसी को जनकार ही मिल सके और सिख सके बहुत ही मेहनत लगती है वीडियो बनाने में और खास करके मैं आउट आप कंट्री हूँ तो यहां पर टाइम बिल्कुल ही ने मिलती है फिर भी मैं वीडियो बनाता हूं तो आप लोग प्लीज सस्क्राइब जरूर कर दें जो ने भीवर हैं और जो हमारे जो भीवर हैं वो मेरे वीडियो को सेर जरूर करें ताकि और कोई आप लोगों के थूरू देख सके और उन लोगों को भी कुछ सिखने को इस वीडियो के मैधियम से मिल सके